Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NMC द्वारा समय समय पर medical के जो रूल्स एंड रेगुलेशन हैं उसको चेंज किया जाता है, उसमें बदलाव किया जाता है। तो दो हज़ार तेईस में भी रूल्स एंड रेगुलेशन में बदलाव किया गया है और ये बदलाव Common Counseling का है और जो mbbs कर रहे स्टूडेंट हैं उनके लिए अटेम्प्ट के बारे में ये बदलाव है, यानी कि ये रूल बनाया गया है। ऐसा होता है कि सबसे पहले ड्राफ्ट तैयार किया जाता है NMC द्वारा, अगर कोई भी रूल चेंज करना है तो, या फिर कोई भी रूल्स रेगुलेशन बनाना है तो उसके लिए ड्राफ्ट तैयार किया जाता है। उस ड्राफ्ट को पब्लिक किया जाता है पब्लिक कमेंट्स के लिए, यानी कि कमेंट्स इनवाइट किए जाते हैं कि इस ड्राफ्ट के लिए आपके क्या कमेंट्स हैं, पब्लिक के कमेंट्स लिए जाते हैं और वो सारे कमेंट्स लेने के बाद उसका रिव्यू किया जाता है और एक फाइनली गजट तैयार कर दिया जाता है, उसका रूल बन, बना दिया जाता है और एक रूल को उस रूल को नाम दे दिया जाता है। तो दो हज़ार तेईस में जो Common Counseling का रूल है वो भी बना दिया गया है, अटेम्प्ट्स का रूल है वो भी बना दिया गया है और इस रूल को नाम दिया गया है, हिंदी में इसे कहा गया है स्नातक चिकित्सा शिक्षा विनियम दो हज़ार तेईस और इसको इंग्लिश में कहा गया है graduate medical education regulation दो हज़ार तेईस। तो ये कहा गया है, रूल्स का नाम दिया गया है दो हज़ार तेईस के लिए जो चेंज हुआ है, इसमें जो रूल बना बनाया गया है उसके बारे में। अभी अब इसमें जो नीट यूजी का एग्जाम है उसको कंडक्ट करवाने के बारे में भी ये रूल बनाया गया है। इसमें कहा गया है कि जो नीट यूजी का एग्जाम है उसको NMC भी कंडक्ट करवा सकता है या फिर NMC किसी भी एजेंसी को नॉमिनेट कर सकता है। ये एजेंसी एक या एक से ज्यादा भी हो सकती है, यानी कि अभी जो एग्जाम कंडक्ट करवा रहा है वो एनटीए करवा रहा है, यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कंडक्ट करवा रहा है, तो इसकी जगह NMC भी एग्जाम कंडक्ट करवा सकता है या फिर एनटीए भी कंडक्ट करवाता रह सकता है, ऐसा इस रूल में कहा गया है। यानी कि NMC भी करवा सकता है या फिर कोई दूसरी एजेंसी भी करवा सकता है जिसको NMC नॉमिनेट करेगा, जिसको NMC नामित करेगा, वही एजेंसी इसको कंडक्ट करवा सकता है। तो अभी फिलहाल एनटीए इसको कंडक्ट करवा रहा है, हो सकता है ये एनटीए ही कंटिन्यू रहे या फिर NMC खुद इसको कंडक्ट करवाए या फिर NMC किसी दूसरी एजेंसी से नीट यूजी का एग्जाम करवाए। अभी इसमें जो पॉसिबिलिटी है वो यही है कि फिलहाल एनटीए अगर कंडक्ट करवा रहा है तो हो सकता है ये एनटीए ही इसको कंडक्ट करवाए। तो ये भी इस रूल में कहा गया है। Common Counseling के लिए ये रूल तैयार किया गया है। मैंने कुछ दिन पहले भी बताया था Common Counseling क्या होती है, इसके बारे में मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं। Common Counseling का मतलब है कि अभी जो counseling हो रही है वो दो अथॉरिटी द्वारा हो रही है, यानी कि एक एमसीसी द्वारा करवाई जाती है सेंट्रल की पंद्रह परसेंट की counseling, जिसमें डीम्ड वगैरह भी शामिल होते हैं, ईएसआई भी शामिल होती है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी शामिल होती है।
और दूसरी जो counseling करवाई जाती है वो स्टेट अथॉरिटी द्वारा करवाई जाती है, जिसमें सभी स्टेट्स के private medical college की हंड्रेड परसेंट seat अवेलेबल होती है और government medical college की पचासी परसेंट seat अवेलेबल होती हैं। लेकिन अभी जो Common Counseling होगी, इस Common Counseling में एक ही counseling होगी और वो होगी Common Counseling सेंट्रल द्वारा होगी। वो इसमें स्टेट की counseling नहीं होगी इसमें, यानी कि सेंट्रल द्वारा एक ही counseling करवाई जाएगी जिसमें सारे medical college जो भी हैं उनमें admission उसी Common Counseling के थ्रू दिया जाएगा। तो ये ऐसा रूल बन चुका है इसमें। अब ये जो Common Counseling होगी उसकी जो अथॉरिटी होगी वो NMC द्वारा डिसाइड की जाएगी कि इसको कौन करवाएगा, Common Counseling कौन करवाएगा ये, और एक लिस्ट तैयार की जाएगी स्टूडेंट की ऑल इंडिया रैंक के अकॉर्डिंग, और जो भी seat अवेलेबल होगी NMC द्वारा जो भी seat अवेलेबल होगी उस seat पर उस लिस्ट के अकॉर्डिंग admission दिया जाएगा, यानी कि मेरिट के अकॉर्डिंग admission दिया जाएगा उसमें। उसके काफी सारे राउंड्स हो सकते हैं। इसमें राउंड्स के लिए कहा गया है कि एक से ज्यादा उसके राउंड्स हो सकते हैं, यानी कि आगे अगर सीटें वैकेंट होती जाएंगी तो आगे राउंड चलते जाएंगे उसके। तो ये तो था Common Counseling के बारे में कि Common Counseling के बारे में इस बार से ये रूल बन चुका है। अब ये कब से लागू होगी ये कहा नहीं जा सकता। पचास परसेंट चांस से ऐसे हो सकते हैं कि ये इस साल से भी लागू हो सकती है, लेकिन अगर हम एक डिसएडवांटेज देखें ये कि इस साल से अभी counseling के लिए समय कम बचा है और सभी private कॉलेज को इनमें सबको एक जगह और फिर स्टेट का जो क्राइटेरिया है वो सारा इंप्लीमेंट करने में थोड़ा समय लग सकता है, तो हो सकता है इस साल न होकर के ये अगली साल भी लागू हो सकती है। तो ये फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेज हो सकता है इस साल से भी लागू हो जाए या फिर ये अगली बार से भी लागू हो जाए। तो ये लागू होने से स्टूडेंट को काफी सारे बेनिफिट्स होंगे। मैं आगे आपको बेनिफिट्स भी बताऊंगा, पहले वाले वीडियो में मैं बता भी चुका हूं कि क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं इसमें। इसमें और भी कंडीशन दी गई है कि अगर कोई भी स्टूडेंट बिना इस Common Counseling के admission लेता है किसी medical college में तो वो बिल्कुल निषेध है, वो नहीं ले सकता है। अगर कोई कॉलेज इस Common Counseling के बिना admission लेता है तो उस पर पेनल्टी लगाई जाएगी। पहली बार ऐसा करने पर एक करोड़ पर seat पर पेनल्टी होगी, अगर फिर भी वो दोबारा करता है तो दो करोड़ होगी, और बार बार करने पर उसकी मान्यता भी रद्द की जा सकती है, उसकी seat भी कम की जा सकती है। तो इस प्रकार से इसमें ये भी दिया गया है। बाकी इसमें जो नीट यूजी स्टूडेंट देंगे उनके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी सेट किया है, वो पहले वाले तरह ही है, यानी कि मिनिमम सेवनटीन ईयर्स एज होनी चाहिए स्टूडेंट की उस ईयर के लास्ट थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। और इसमें जो बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री ये सब्जेक्ट चाहिए। और इसमें जो इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया है इसमें फिजिक्स, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी और इंग्लिश में पास होना चाहिए कैंडिडेट को, टेन प्लस टू पास होना चाहिए या उसके समकक्ष कोई भी क्लास पास होना चाहिए। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी इसमें दिया गया है।
तो ये कंफर्म हो चुका है और Common Counseling के लिए ये रूल भी बन चुका है कि अभी Common Counseling होगी। ये कब से हो सकती है इसका अभी डिसाइड नहीं हुआ है, डेट नहीं दिया गया है कि ये इस साल से होगी या अगली साल से लागू हो सकती है। तो जैसे ही ये लागू होगी आपको इन्फॉर्म कर देंगे हम कि ये अभी लागू हो चुकी है। अब इसमें एक अटेम्प्ट का भी दिया गया है कि जो स्टूडेंट mbbs में admission लेते हैं तो उनको फर्स्ट ईयर क्लियर करना होता है। फर्स्ट ईयर क्लियर होने के बाद ही वो second ईयर में प्रमोट हो सकते हैं। Second year, third year, final year में अगर वो क्लियर नहीं करते हैं किसी सब्जेक्ट को तो प्रमोट हो सकते हैं, लेकिन ये कंडीशन है कि mbbs का जो फर्स्ट प्रोफेशनल है यानी फर्स्ट ईयर है उनको क्लियर करके ही second ईयर में परमिशन दी जाएगी, second ईयर में प्रमोट किया जाएगा। तो फर्स्ट ईयर के लिए जो अटेम्प्ट रखे गए हैं वो चार अटेम्प्ट रखे गए हैं, इसके लिए मैं पहले वीडियो बना चुका हूं। और पूरा टोटल course नाइन इयर्स में कंप्लीट करना होगा। मान लो कोई स्टूडेंट admission ले लेता है, फर्स्ट ईयर उस में admission ले लेता है, उसके बाद में वो फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर कर लेता है फर्स्ट ईयर, second ईयर उसका प्रमोट हो जाता है, फाइनल ईयर में उसके तीन चार साल लग जाते हैं, फर्स्ट ईयर में दो साल लग जाते हैं। तो ऐसे करके जो टोटल टाइमिंग दिया है mbbs का वो नाइन इयर्स दिया है, यानी कि नाइन इयर्स के अंदर अंदर बैक लगा हो उसका या कैसे भी हो, नाइन इयर्स के अंदर अंदर उसको mbbs कंप्लीट करना होगा, नहीं तो उसे medical college से उसको बाहर कर दिया जाएगा। तो ये जो टोटल टाइमिंग है mbbs का वो नाइन इयर्स है और फर्स्ट ईयर का क्लियर करने का जो टाइमिंग है वो फोर अटेम्प्ट्स है, यानी चार अटेम्प्ट्स में आपको क्लियर करना ही पड़ेगा। अभी इसके Common Counseling के काफी सारे बेनिफिट्स हैं, मैंने पहले भी बताया था। एक आपको एक ही जगह registration करना है, एक ही जगह registration fees पे करनी है, एक ही सिक्योरिटी मनी, ऑनलाइन counseling होगी, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए स्टेट्स में जाना पड़ता है वो नहीं जाना पड़ेगा, एक ही कैंडिडेट एक ही seat ले सकता है। पहले कभी स्टेट में भी seat ले लेते थे स्टूडेंट, ऑल इंडिया में भी ले लेते थे, तो वो एक ही seat होल्ड कर पाएंगे। कोई सिक्योरिटी मनी फॉरफिट होने के चांसेज कम हैं और इसमें वैकेंट seat counseling ओवर होने के बाद में वैकेंट seat रहने के चांसेज बहुत कम है। एक ही प्लेटफॉर्म पर स्टूडेंट को फोकस करना है और दूसरे कोर्सेज में जैसे B M S, B S C and A H ऐसे कोर्सेज में आसानी से admission ले सकता है, क्योंकि उसको मालूम चल जाएगा कि हमारा mbbs में admission नहीं हो पा रहा है तो वो आसानी से admission ले सकता है। तो फाइनली वीडियो के लास्ट में मैं आपको यही बताना चाहूंगा कि Common Counseling के लिए रूल बन चुका है और ये Common Counseling अभी होने से स्टूडेंट को काफी सारा फायदा होगा। अभी ये कब हो सकती है इसकी निश्चितता नहीं है, अनिश्चितता है, अभी इस साल से भी लागू हो सकती है या फिर ये अगले साल से तो लागू होने के पूरे पूरे चांसेज हैं। तो ये जानकारी थी Common Counseling के बारे में, जो रूल बना है उसके बारे में। अगर आप counseling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो all India quota state AYUSH veterinary counselling के लिए हमारी बुक अवेलेबल है। इसको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी website W W W dot Chopra education dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इन बुक्स के अंदर खास बात यह है कि इसमें दो हज़ार तेईस के लिए चॉइस लिस्ट दी गई है, उसके अकॉर्डिंग आप चॉइस फिल कर सकते हैं। और इसमें चार साल की कट ऑफ दी गई है, category wise, round wise, college wise cut off दी गई है। उससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपको कहां पर कॉलेज मिल सकती है। स्टेट की जो बुक है उसमें भी सारी यही फैसिलिटी अवेलेबल है। बॉन्ड वगैरह की डिटेल से, इसमें fees की डिटेल से, हर एक स्टेट के counseling प्रोसेस के बारे में, ओपन state quota के बारे में, कौन कौन से ओपन स्टेट है, सभी के बारे में ईजिली तौर पर समझाया गया है इसमें। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक व शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। नीट रिलेटेड, counseling रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन हमारे चैनल पर अवेलेबल रहती है। और बाकी जो mbbs कर रहे हैं स्टूडेंट, उनके लिए भी इंफॉर्मेशन हमारे पास हमारे चैनल पर समय समय पर अपलोड की जाती है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।